omshanti. हमारे पिछले तीन चार दिनों की वरदान की रिकॉर्डिंग रह चुकी थी तो हम 20 तारीख से शुरू कर रहे हैं फिर से। परमपिता परमात्मा कहते हैं कि अविनाशी प्राप्ति के आधार पर सदा संपन्नता का अनुभव करने वाले प्रसन्नचित भवा। एक है विनाशी प्राप्ति जो कि हम सबके पास में है किसी न किसी लेवल पर, ज़्यादा या कम, और एक होती है अविनाशी प्राप्ति जो कि परमपिता परमात्मा से ही मिलती है, उनके स्वरूप से जुड़ने से, उनकी शक्तियों को पाने से। तो संगम युग पर डायरेक्ट परमात्मा प्राप्ति है। इंसान के लिए जो दुनिया वाले हैं उनके लिए कलयुग चल रहा होगा, लेकिन जैसे जैसे हम ज्ञान लेते जाते हैं, सेवन डेज का कोर्स करते जाते हैं, हम संगम युग में एंटर कर जाते हैं, प्रोवाइडेड कंडीशंस अप्लाई कि हम परमात्मा की दी हुई श्रीमत पर चल रहे हैं कि नहीं चल रहे हैं। संगम युग पर डायरेक्ट परमात्मा प्राप्ति है। वर्तमान के आगे भविष्य कुछ भी नहीं है, तो परमात्मा साथ है वर्तमान में, और भविष्य में सत्युग की स्थापना होने वाली है, कलयुग का अंत होने वाला है। तो सत्युग की जो कंपैरिजन में अभी वहाँ पे तो देवी देवता हम रहते हैं, लेकिन अभी जब हम ब्राह्मण बनते हैं, परमात्मा के साथ में हमारा ब्रह्मज्ञान मिलकर के उनसे कनेक्शन रहता है, उनकी तपस्या में रहते हैं, वो तपस्या वाली प्राप्ति, परमात्मा से मिलने वाली प्राप्ति, जुड़ने वाली प्राप्ति के सामने देवता बनना या देवता की प्राप्ति होना, उसका कोई भी कंपैरिजन नहीं है। <clears throat> इसके लिए आपका गीत है, जो पाना था वो पा लिया। इस समय का गायन है, अप्राप्ति नहीं कोई वस्तु ब्राह्मणों के खजाने में। खजाने कौन से? दुनिया वाले खजाने नहीं, सुख, शांति, प्रेम, आनंद, संकल्प, शक्ति, समय, ये सारे खजाने, श्वास, ये सब कुछ खजाने हमारे। तो हमारी साँसें बढ़ जाती हैं। कैसे बढ़ जाती हैं? हम योग करते हैं, विकार में नहीं जाते हैं, काम वासना में नहीं जाते हैं स्पेशली, तो हमारी उम्र बढ़ती जाती है, है ना। तो समय समय भी मिल गया, साँसें भी मिल गई हमें, और फिर परमात्मा को याद करने की ताकत भी मिल गई। तो जितना हम परमात्मा के अनुसार चलते हैं, उनके श्रीमत पर चलते हैं, उतनी हमारी उम्र बढ़ती जाती है, उतना हम तपस्या ज़्यादा कर पाते हैं। ये अविनाशी प्राप्तियां हैं। समय अविनाशी है, श्वासें अविनाशी हो जाती हैं हमारी, संकल्प अविनाशी हैं, गुण अविनाशी हैं, शक्ति अविनाशी हैं, ज्ञान अविनाशी है। इन प्राप्तियों के से संपन्न रहो तो चलन और चेहरे से सदा प्रसन्नता की विशेषता दिखाई देगी कि हम प्रसन्न हैं। कोई भी चीज़ हो जाए, कोई भी नेगेटिव आ जाए, इम्प्योर आ जाए, तो भी हम प्रसन्न हैं। कुछ भी हो जाए, सर्व प्राप्तिवान अपनी प्रसन्नता छोड़ नहीं सकते। कुछ भी हो जाए, सर्व प्राप्तिवान अपनी प्रसन्नता छोड़ नहीं सकते। लौकिकता में, दुनियावी तरीके से, फिजिकल तरीके से कुछ भी हो जाए, लेकिन हम जो आत्माएं हैं, हम सदा प्रसन्नचित्त रहती हैं आत्माएं, क्योंकि हमारा ज़्यादा फोकस रहता है दुनियावी चीज़ों से नहीं, लेकिन परमात्मा से क्या क्या प्राप्तियाँ हुई हैं, तो वह हमें हल्का कर देता है। ये हल्का कैसे हो, ये प्राप्तियाँ कौन सी हैं, इसके लिए आप brahmakumaris ईश्वर विश्वविद्यालय में जाकर के इस ज्ञान को लें। omshanti.